जे में बाच्छड होई आगर आगर चाले पने गा एनी पाच्छड पाच्छड तो हूं पर बिल्कुल ठीक एज प्रकार थी भग तो आगर आगर चाले हूं एनी पाच्छड पाच्छड कथा श्रवन माटे तमे घरे थी एकला नथी निकड़ता तमारो ठाकूर पन तमारी पाच्छड पाच्छड आवे चे जारे तम्हें घरे थी निकड़ा कथा श्रवन करवा माटे तो इह पाछड पाछड आवे पाणडाल मावी ने बेठा तमारा खोड़ा मावेसी ने इह कथा सामड़े अन्य जारे कथा श्रवन करी ने तम्हें पाछा घर तरफ जाओ तो इत मारी आगड़ आगड़ चाले जारे कथा श्रवन माटे निकड़ो तो ठाकुर विचारे कि आग केवो मारो प्रेमी भक्त छे मारी कथानू श्रवन करवा माटे जई रहो छे केमन आना चरण रजने हूं मारा माथा उपर चड़ाओ इतले इपाछड पाछड चाले अन्य जारे कथा सामबड़ी निकड़ो तो आरे विचारे कि आग मारो अनन्य भक्त छे मारी कथा मा आने प्रिती छे तो हवे हूं आनी आगड़ आगड़ आना रस्ता मावता जेटला पन तंकर पत्थर शे बधो रास्तों साफ करतों करतों हूं चालू हूं एनी आगड़ आगड़ चालू कथा सामबड़ी ने जाईए तो यागड़ आने सामबड़ आमाटे निकड़ो त्यार रही पाच्छा अन यहां बेसी एछे तो आपड़ा खोड़ा माई ठाकूर पन तमारे तमारा घर माँ बिराजलो ठाकूर तमारा खोड़ा माँ बेसी ने यह कथान उश्रवन करे चे तो कायन के भगवान पूते आग्या करे चे ना हम वसामी वेकुंट में नारद ना में वेकुंट में रहता हूं न यग्य न तप ना मुनियों के रदे में में मधभक्ता यत् जहां जहां मेरा भग्त मेरे गुणगानों का चिंतन करता है तत्र तिष्ठामी नारद में वहां पर बैठता हूं वहां में वास करता हूं तो ये कथा बड़ी भगवान को भी अतिप्रीय है देखिए अपनी भारतिय संस्कृति में दो गंगाओं का निरुपन किया गया एक तो भगी रथी गंगा जो अपने पुर्वजों का उधार करने के लिए प्रत्विपर गंगा का उतरन किया भगी रथ राजाने तो एक भगी रथी गंगा और दूसरी भागवती गंगा जिस भागवत को भी गंगा की हुकुमा दी गई है और दोनों ही गंगा भगवान के श्री विक्रह में से ही प्रगट हुई एक वो भागी रथी गंगा भगवान के चर्णों से प्रगट हुई और एक ये भागवती गंगा भगवान के मुखारविंद से प्रगट हुई अपने पूरुमा जवाद करी हती भागवत शुका मकारण के भगवान ज़ आना वक्ता चे ए भागवती गंगा जे आपना प्रारब्धना जे कर्म चे एमा थी ये मुख्त करावे चे अने आ जे गंगा छे भागवती गंगा ए आपने जे हवे कर्म करवाना चे एक कर्मने शुद्ध करे चे एक तन्ने पवित्र करे एक मन्ने पवित्र करे अने आ भागवान नी वानी छे एटले आ भागवती गंगा प्रॉट कर दो कर दो कर दो आज शिमद भागवत न पांच अंगों बतावे आज़े ध्यान देना पांच अंगों का निरुपन किया गया शिमद भागवत का पहला अंग है चरित्र शिमद भागवत में क्या है चरित्र किनके भक्त के चरित्र भगवान के चरित्र महर्शियों के साधों के चरित्र भागवत का दूसरा अंग है उपदेश सुंदर सुंदर इसमें उपदेश है भागवत का तीसरा अंग है रूपक किसी बात को समझाने के लिए किसी एक्जांपल द्रश्टांद आपी ने चे समझाव माँ पे चे रूप रूपक जम आगड आवेचे कथा माँ प्रतम स्कंद माँ पण गाये प्रत्वी गाये नुरूप धारन कर्यूँद धर में बड़त नुरूप छे पची पुरंजन आख्यान यह भागणा बदा रूपक छे तो त्री जो अंग रूपक चोथो अंग गीत बड़े सुन्दर सुन्दर गीत इसमें कई गीत हैं जिसमें पंच गीत मुख्या है और शिमद भागवत का पांचमा अंग है स्तुति अब पांच अंग छे शिमद भागवत हैं चरित्र उपदेश रूपक गीत और स्तुति सुन्दर सुन्दर स्तुति शिमद भागवत मा खूब सुन्दर सुन्दर स्तुति देन्य भावती करेलू निवेदन्द और निस्तुति कहवाले प्रार्थना अलग छे निस्तुति अलग छे प्रार्थना मा क्यांक सकाम भाव होई छे प्रस्तुति निश्काम भाव से की जाती हैं जब रदय में रहा हुआ देन्य स्नेह भाव वानी के द्वारा प्रगट हो तो उसे स्तुति कहते हैं और जब रदय में रहा हुआ देन्य भाव क्रिया के रूप में प्रगट हो तो उसे सेवा कहते हैं जारे प्रेम क्रियाना रूप मावी जाए तो इसे वा अन्य प्रेम शब्दोना रूप मावी जाए तो इस तुती सेवा सूच है एक भावनू प्रस्तूती करण गणाने विचरावे सुकाम सेवा करवे भोग दरावाना ना शिंगार करवाना ना सुकाम अरे ये एक हमारे भाव का प्रस्तूती करण है हमारे ठाकूर के लिए उनकी जारी जी भरे उनको भोग धराना उनको पोढ़ाना ये सब क्या है भाव का प्रस्तूती करण और वो जरूरी है अज़े कोई नो बर्डे होए अपने पार्टी माः गया होए तो कहिंग भुके लेने जाहिए कहिंग डिफ्ट लेने जाहिए कहिंग आप ये परिवार माँ साथे रहता होए पती-पत्ट मी होए पर वी जी प्रेम छे-तो क्यारेक पच्या बोलू ए पढ़े प्रस्तूत करू उपड़े प्रस्तूत ना करो तो प्रस्तूत प्राब्लम थाए तो जिम लौक मा आपड़े प्रस्तूती करण जे कहिए छिए एवीड ते जे सने भगवान माटे नो छे अने एना माटे नी आपड़े जे क्रिया करिए छिए एसु छे आपणा भावनू प्रस्तूती करा लो अंच यह जरूरी छे खाली रडेमा राखी ने राखो एमनों चाल लोको मानसी सेवा करवा वाड़ बोव गई छे उमें तो मंती करी लिए मंती करी लिए अरे वही मानसी सेवा एसे ही नहीं होती है वो तो मान सीसा परामता बड़ी उच्छ कोटी की सेवा है साधारन जीवों की बात नहीं है शिमहा प्रभुजी ये तो तत सिध्धेई तनु वित्त जा पेला तनु जा पच्छी आपड़ों वित्त एकले धन अने तन अने धन जारे लागे पच्छी एनी आगड़नों त्रीजो स्टेप छे मान सी गणाने विचे के सेवा शुकाम करऊ तो मन्थी याद करीद लईये ने मन्थी थाई जाए इटले थाईगी सेवा पची एवू बधी क्रियामा करऊ जोईये भूख लागे तारे मन्थी जमी लेतू जो तारू पेट भराई जतू होए ए मान सी मां तो सेवा ये तारी चाल से पर ए समय तो नहीं थाली जो से भाई पर अपर जम्वानों जो ये तो पेट भराई मां मान सी येमां नहीं चाले तो जार सुदी एवी अवस्था नों आवे त्यार सुदी तनु वित्त जा कर भी पड़ शे ये आपड़ा भावनु प्रस्तुती करण छे प्रभू माटे हो तो स्नेह ज्यारे क्रिया मावी जाए वो सेवा और स्नेह देन्य भाव जब शब्दों के द्वारा प्रगट हो तो वो स्तुती और उसी देन्य स्नेह भाव में माधुर्य भाव और आतूरता भाव विरह भाव मिल जाए और फिर जो वाणी से प्रगट हुआ तो वो गीत गीतों में आप देखो ब्रमर गीत देखें वेनु गीत देखें गोपी गीत के दर्शन करें युगल गीत हैं उसमें प्रभू के प्रती कुछ माधूर्य भाव है तो एक विशिष्ट भाव नू जारे एमा सम्मिलित थाए और आतूर भाव जारे जीवनी अंदर आवे और ये जे शब्दों द्वारा प्रगट थाए तो युगीत तो प्रभू से कुछ एक विशिष्ट सम्मंध हमें जोड़ना पड़ेगा देगे परमात्मा तो वो सब के है चीटी के भी है हाथी के भी है परमात्मा लेकिन उनके साथ एक विशिष्ट सम्मंध जोड़ना है ये कथा उस संबंद को बनाती है जुडवाती है एक विशिष्ट संबंद अपने इष्ट के साथ वो मेरे सक्य हैं वो मेरे प्रियतम हैं वह मेरे बालक हैं वह मेरे स्वामी हैं तो एक विशिष्ट संबंद इष्ट साथे जुडवू पड़शे ये विशिष्ट संबंद निस्थापनाश्य महाप्रभुजी है ब्रह्म संबंद नाद्वारा ब्रह्म संबंद लिदू त्यारे दासो हम ये कृष्ण हुँ तमारो दास प्रयो हुँ आपनो दास अनश्य आचारे चरणे पछी वात करी जरे सेवा करिए तो सरवदा सर्वभावे ना शर्वभाव थी प्रहुनी सेवा करो तो विशिष्ट संबंद साथ माधूरी भाव साथ आतूर भाव साथ अनले देइन भाव आत् sun मडीन जरे शब्दो द्वारा प्रगळ थाए तो वो गीत अन्य देन्य भाव थी प्रभुने करेलों निवेधन इस्तुती गत दिवस आपड़े शी कुंताज स्तुती ना दर्शन करया अंतुमा कुंताजी बहु सुरस बात करी त्वैमे नन्य विशया मतिर मधुपते सक्रत रती मुधहत दादद्वा गंगे वोज्य मुदन्वती अंतुमा वसकुंताजी येटलूज कहे छे प्रभु जेम गंगाजी नी अखंड धारा समुद्रमा पड़े छे समुद्रमा मड़े छे हे विरते मारिया मति मारिया बुद्धी बीजे क्याए नवजईने सतत आपमा लागे ली रहे बस हुँ एज आपने विंती करूँ जे खुब सुन्दर भावो थी कुंताजी प्रभु ने स्तुती करी स्तुती श्रवन करीने भगवाने मंद हास से कर्यों प्रभु रोकाई गया अन्य हवे युदिष्टिर जी तिया आवे भगवाने जानी गया क्या युदिष्टिर ना मनमा एक शन्षय छे युदिष्टिर ना मनमा खेद हतो का आव अधू युद्ध हमें करिऊ हमारा गुरु जनों भाईयोंने बुधा इहा एक सत्ता संपति माँते राज्य माँते विस्मरण धाई गयों के भई आएक सत्ता संपत्ती नो युद्ध न हतु आएक धर्म युद्ध हतु धर्मनी स्थापना करवे हती पड़ एमना मनमा एक खेद के सत्ता राज्य माटे हमें अमारा गुरुजनों भाईयों ने मार्या तो हुए विचारे हो कि आज शंशे दूर करवो खुब आवश्यक्त छे तो ये शंशे ने दूर करवा माटे अने भिश्म जी ने क्या हुआ अरत्मा के जारे आज औरो पांडवनों युद्ध चालतु हतु दुरियों दनना घणा भाईयों मरी गया आने दुरियो दनने शंका करी भिश्म पिता माहँ पर लांचन जगाड़ी मुझे तुम्य भले हमारे साथ रही ने युद करो खूँ पर तुम्य तो ये पंडवनों हीत चाहो खूँ इना करता एनी साथे जीने जीव दुकरों इवधारे सारू रेसे तो आपना जो महाबली आटला दियूसो देग्या आजी आज आपांचे पांच बांड़ा उभा होए वो बनीजना शेटे आओ जारे लांचन लगाड़े तारे पिता महें कयो जो ने शंशेचे तारो शंका होए तो इनने दूर कर आमाट एम कर तारी पत्नी ने तुम मुकल मारी पास है हूँ इने अखंड सोभाग येवतीन आशिरो अदापी देश तो तो तने मारा मा विश्वास आऊ से ना दूरियो देने जेने ने पत्नी ने करियो के पिता महाना इनना भावन मा जजो द्वार का देश बदू जानी गया अब आदरोपदी ने त्यां बदा बेठा था ने थरत आवी ने चलो चलो पांचा लिए क्या प्रभू क्या तु चल मारी साथे चल इनने लई गया अने पिश्म पिता महाना कक्षन बहारू भारया ने कहुँ जो सोथी पिला पूरी आखे लाज काड मोडू देखारती नहीं अने चुप चाप जईने पिता महाना चरणनों सपर्श करी ले जए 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 कहीं बोईला वगर पाची आवी जए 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 बूलती तो एम वात निकड़े तो एम तो नो बोलती के हूं तो नहीं यां लईने आए वो जए ठीक चलो गरंजे भी आपने आज गया आपके उली इलाज काड़ी इने अंदर गई द्रौप दी चनश वश कर्या पिता महने लाग्यों क्या दुरियो धन्नी पत्नी छे न आशिर्वाद आपे दिदू अखंड सो भाग गेवती भाव ये पिता मह का आशिर्वाद उली र आजी राजी थे गई पिता महां आपे बहु गृपा करी हमारा उपर रोज मने आप भैडर लागतो आज शू दसे शू नहीं था है लेकिन आप जे आपना आशिर्वाद मड़ी गया हवे हूं निर्भय बनी गई चू जा आप वचन बोली पिता महां के अरे तुम यहां के सब्सक्राइब है यहां के विड़ते आवी कौन लावी तरने अवे वोली ने याद आवरे बोलवानु हतु ने चुप्रेवानु हतु ने उसा आनन्द महूं बोली गई बस बस पिता महां आपना दर्शन करवा माटे उहां यहां आवी अती आपना वंदन चरश्परश करवा माटे के ना ना एम तो तुनों आवी ओए कौनी साथे आई वी उन्हें तो मारी सक्खी साथे आई वी छो कौन तारी सक्खी ये तो बारे उभी चे श्यामा सक्खी चे इनी साथे आई वी अच्छा बुलाव जे नहां द्वार का देश बार उभा क्या सक्खी अवे कईू अने पोता नुझे उको वस्त रहतू तो धाक्यों मोड़ा उपर अंदर आए खोला अच्छा ये है तेरी श्यामा सक्खी वा ब्रहु वा आजे तो खुब सुन्दर आपे निला करी आजे जेविर्दे आप मने दर्शन आ पी रहा छो आप मने वचन आपो कि मारा अंति में समय मा आविर्थे आप मने सामय ती दर्शन आप माटे पधा रशू प्रभुय कहूं के जरूर आपनी मनोरत हूँ पुनो करीश तो ए जे वचन पिता हमने आपी वहतू ए वचन ने पूरू करवा माटे और युरिष्टि विश्म पिता महा पूर्याचे ते आव्या अने कहयू कहे पिता महा आ युदिष्टिर जी ने जे संशे चे आप दूर करो विश्म जी कहे चे पेला हे वासुदेव तो पन अच्छ मासुदी मने आप एड़ा केम सहन करवी पड़ी अबान सईया उपर मने सुभू पड़ियो एनू शुकारण दौर काधिष्टि कहे चे पिता महा आप याद करो भले आपे पाप करया न थी पन इस सभाने याद करो जारे द्रवबदी आपनी पास से आवी हती त्यारे आप चुप थाई ने बेखा पाप करयू नहीं पन पापने ठता आपे जोयू छे आ एनी पीड़ा आपने सहन करवी पड़े छे विश्मपिता महानों शंशय दूर थयो युदिष्टिर जीने बधा भाईयों ने राज धर्मन उपदेश आपयो अने हवे उत्रायर नों समय आवे और अंतिम समय आवे राथ जोड़ी ने प्रहुने बिंती करी स्पुती कर्यों सदेव देवो भगवान प्रतिक्षतां कले वरम्याव दिदं हिनो म्यहं प्रसन हासा रुणलो चनो लसन मुखाम भुजो भ्यान पतश्चप्र भुजप्र सदेव देवो भगवान प्रतिक्षतां कले वरम्याव दिदं हिनो म्यहं प्रसन हासा रुणलो चनो लसन मुखाम भुजो ध्यान पतश्चप्र भुजप्र यह देवो के देव प्रतिक्षतां अब आप प्रतिक्षा करें अभी दक्तो में आपकी प्रतिक्षा कर रहा था कब आप आएं पर अब आप प्रतिक्षा करो कब तक कि जब तक इस देह में सप्राण नो निकल जाएं क्योंकि आपने ही कहा है यह यथा माम प्रपध्यनते तो अभी तक प्रतिक्षा करने का काम मेरा था अब आप प्रतिक्षा करें में अपने अंतिम समय तक आपके यह प्रसंद हासा आपके यह सुन्दर मुखाकृति के मधुरागृति के दर्शन करके अपने प्राणों को छो बोड़ना चाहता हूं तो प्रतिक्षतां रभु प्रतिक्षा करें यह सब प्रेम की सीडिया हैं कि प्यास प्रयास प्रार्थना प्रतिक्षा और प्रसाद यह सब सीडियां सब से पहले प्यास भगवद मिलन की प्यास ही नहीं उसके बाद प्रयास प्रयास के बाद प्रार्थना और प्रार्थना करने के बाद प्रतिक्षा धहरे बना के रखो और प्रतिक्षा के बाद प्रसाद प्रसाद क्या प्रसंता प्रहू की प्रसंता मिले यही तो प्रसाद है प्रसाद अस्तु प्रसंता हा आपने प्रसाद ने किवल खावा पिवाना अर्थमा लई ये तो ठीक छे एक एनू आधिभौतिक सुरूप कही शकाय प्रसाद नूँ पन मुख्य प्रसाद कोने कहवाए गुरु ठाकुर्नी प्रसंता आपडी उपर स्दा बनी रहे यह सुथी मोट प्रसाथ अंध में प्रसाथ उनकी प्रसंता मिले तो सबसे पहले प्यास फिर प्रयाぜ फिर प्रार्थना फिर प्रतिक्षा और प्रसाथ तो अभी तक तो बड़ी इन्होंने प्रतिक्षा की और अब रभु उनके सामने खड़े हैं मंद मंद मुस्कडा रहे हैं अब विश्मजी रभु के वपू के गानती के दर्शन करकर सुन्दर भगवान की स्कुति कर रहे हैं आईए कुछ उश्लोकों का गान करें इतीमती रुपकल्पिता वित्रुष्णा भगवती सात्वत्पुंगवे दिभुम्नी स्वसुः मुपकते त्वचित्विहर्तुंग प्रकृते नूपे युश्य धव प्रवाह प्रिपुवन कमनं तमाल वर्णं रविधर गौर्व लांपरं दधाने वपुरल ककुला प्रुतान नाव्यम् विजय सखेरति रस्तुमें वध्यार बड़ी सुन्दर यहां विश्मजी के स्तुती अग्यार स्लोक मा विश्मजी अस्तुती करीज़ श्मजी महाप्रभुजी आग्या करेचे के अग्यार स्लोकों मा प्रथम श्लोक एमा आत्म निवेदन नो भाव छे छेललो स्लोक एमा सर्वस्व समर्पण नो भाव छे औने वच्चेना नव श्लोक के नवधा भक्तिनो सुरुत छे तो अज्यारश लोकों मा भगवान निस्तूती करी इले पोतानी एकादश इंद्रियों ने प्रभुमा समर्पन करवू आ एकादश इंद्रियों प्रभुमा लागी जाए एज आ इंद्रियों नी सार्थत्ता चा विश्मजीय सवुती पेला फोतानी मतीनु निवेदन तर्युए इति मती रूपकल्पिता वित्रुष्णा कारण के मतीना समर्पण द्वारा सर्वस्वनु समर्पण थाई छे मती शुद्ध होय त्रुष्णा रहित होय तो ए मतीने भगवान स्रिकारे छे में कर्यू मारे करवानू मारा द्वारा थखशे आब दी तुरुष्णा युक्त बुद्धी कहवा है लेकिन जब मैं और मेरा का भाव निकल गया तो उस बुद्धी को वित्रुष्णा कहते हैं जे माती लौकिक पारलौकिक तुरुष्णा निकड़ी गई होय एवी वित्रुष्णा बुद्धी प्रहु आहु आपने समर्पन करूँ छे बे भाव वित्रुष्णा ना आपने समझी शकिये के जे माती बधी तुरुष्णाओं निकड़ी गई होय अथवा एक विशिष्ण तुरुष्णावाडिया बुद्धी के केवल आपनी जिजेनी चाहा छे एविया विशेश तुरुष्णावाडि बुद्धी प्रभु हुँ आपने समर्पित करूँ छे मे और मेरा आप प्रधम श्लोक मा आत्मनी वे दन्न भाव रहे लो छे एकलत्त में जू अपुष्टिप परंपरामा दे दिख्षाओ एक नामनी वेदन अने बिजू आत्मनी वेदन बाड़क नानू होए बोली न शके तो आजारे परिवार पासे बाड़क न लई जाया याने पछी ये बाड़क ना कानमा गुरू त्रण वखत अश्टाक्षर मंत्र नू समर्ण करावा